गुड मॉर्निंग दोस्तों, welcome to your channel AsTheyLikeIt. क्या आपको पता है कि Russia को United Nation human right council से Suspend कर दिया गया है? क्या आपको पता है कि United Nation human rights council क्या है और इसके कितने मेंबर हैं और इससे सस्पेंशन का क्या मतलब होता है? क्या आपको पता है कि Russia को UNHRC से क्यों Suspend किया गया है? आइए जानते हैं क्या है ये पूरी खबर। तो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने अपने स्पेशल सेशन में वोट करते हुए Russia को United Nations human right council से Suspend कर दिया है। ये जो रेजोल्यूशन था ये यूएस स्पॉन्सर्ड था और ये रेजोल्यूशन बेसिकली इसलिए लाया गया था क्योंकि Russia ने बहुत ज़्यादा ग्रेव HUMANRIGHTS वायोलेशन किए हैं UKRAINE की सिटी बूचा में। इस यूएस स्पॉन्सर्ड रेजोल्यूशन को 93 वोट्स फेवर में मिले, 24 वोट्स अगेंस्ट में मिले और 58 वो कंट्रीज़ ने एब्सटेन किया। india ने इस, अ, वोटिंग में एब्सटेन किया था। ये india का ट्वेल्थ टाइम था जब india ने यूनाइटेड नेशंस की वोटिंग में एब्सटेन किया है और ये इलेवेंथ टाइम था जब से Russia ने UKRAINE पे इन्वेड किया है। यहाँ पे आपको ये भी बता दें कि एब्सटेनेशन का मतलब है कि जो वोट होता है वो काउंट ही नहीं किया जाता है, टैली में काउंट नहीं होता है। india का ये एब्सटेनेशन इस समय इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि Russia ने वार्न किया था सारी कंट्रीज़ को कि जो भी कंट्रीज़ येस में वोट करेंगी या एब्सटेन करेंगी, इन दोनों ही चीज़ों को एज अ अनफ्रेंडली जेस्चर देखा जाएगा और उसके कंसिक्वेंसेस Russia के साथ बायलैटरल टाइज में होंगे। यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में कोई भी रेजोल्यूशन पास होने के लिए 2/3 मेजॉरिटी चाहिए होती है of the members present and voting, और एब्सटेनेशन जो होते हैं वो इसमें काउंट ही नहीं किए जाते हैं। आइए अब देखते हैं कि ये रेजोल्यूशन के लिए आखिर किन किन कंट्रीज ने रिक्वेस्ट दी थी। वो कंट्रीज थी Antigua, Barbuda, Canada, Colombia, Costa Rica, Georgia, Japan, Liberia, Republic of Moldova, Ukraine, UK, United States and the European Union. ये रेजोल्यूशन जो था ये तीसरा ऐसा रेजोल्यूशन था जिसको अडॉप्ट किया गया है असेंबली में जब से Russia ने UKRAINE पे इन्वेड किया है फरवरी 24 को। इससे पहले के दोनों रेजोल्यूशन Russia के UKRAINE इन्वेजन को डिनाउंस करने के लिए थे। आइए दोस्तों अब देखते हैं कि आखिर HUMANRIGHTS काउंसिल है क्या। एग्जाम की दृष्टि से United Nation human right council detail में जानना अब ज़रूरी हो जाता है क्योंकि आने वाले कुछ समय तक कई एग्जाम्स में इसके बारे में पूछा जाएगा। United Nations human right council एक इंटरगवर्नमेंटल बॉडी है विद इन द यूनाइटेड नेशंस जो कि रिस्पॉन्सिबल है for promotions and protection of human rights around the world. United Nation human right council को यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने मार्च 2006 में क्रिएट किया था और इसने फर्स्ट सेशन भी जून 2006 में किया। United Nation human right council ने रिप्लेस किया था former United Nations commission on human rights को।
ह्यूमन राइट काउंसिल में 47 मेंबर स्टेट्स हैं जो कि इलेक्ट किए जाते हैं directly and by secret ballot by the majority of the members of the General Assembly. आइए अब देखते हैं कि इंडिया का ट्रैक रिकॉर्ड क्या है UNITEDNATIONS में। इंडिया ने 11 ओकेजन्स पे एब्सटेन किया है वोटिंग ऑन ड्राफ्ट रेजोल्यूशंस, चाहे वो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल हो, चाहे वो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली हो, चाहे वो HUMANRIGHTS COUNCIL हो। अब क्वेश्चन दोस्तों ये उठता है कि इससे पहले भी क्या किसी कंट्री को ह्यूमन राइट काउंसिल से Suspend किया गया था? तो आंसर है येस, इससे पहले लीबिया को 2011 में ह्यूमन राइट काउंसिल से Suspend किया गया था। ऐसा इसलिए किया गया था क्योंकि मुअम्मर अल गद्दाफी ने उस समय एंटी गवर्नमेंट प्रोटेस्ट्स को बहुत वायलेंटली क्रैकडाउन किया था और इसी के चलते ह्यूमन राइट काउंसिल से लीबिया को Suspend कर दिया गया था। यहाँ पे आपको ये भी बता दें कि Russia जो है ह्यूमन राइट काउंसिल का मेंबर बना है, अ, 2021 में और इसकी मेंबरशिप जो थी वो दिसंबर 2023 को एक्सपायर होनी थी। आइए अब डिस्कस कर लेते हैं UNHRC की मेंबरशिप। UNHRC जो है वो जिनेवा स्विट्ज़रलैंड में बेस्ड है और इसके 47 मेंबर्स होते हैं। इसकी मेंबरशिप जो है वो ज्योग्राफिकली डिस्ट्रीब्यूटेड है। अफ्रीका और एशिया पैसिफिक के पास 13 सीट्स हैं, ही अमेरिका और कैरेबियन स्टेट्स के पास 8 सीट्स हैं, वेस्टर्न यूरोप और अदर स्टेट्स के पास 7 सीट्स हैं और ईस्टर्न यूरोपियन स्टेट्स के पास 6 सीट्स हैं। इसके मेंबर्स 3 इयर्स के लिए सर्व करते हैं और एलिजिबल नहीं होते हैं री इलेक्शन के आफ्टर 2 कंसेक्यूटिव टर्म्स। अब देखते हैं कि HRC की लीडरशिप किसके पास होती है। जो काउंसिल होती है इसको हेड करते हैं 5 मेंबर ब्यूरो, जो कि कंसिस्ट करता है एक प्रेसिडेंट और 4 वाइस प्रेसिडेंट, और ये सारे के सारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं 5 रीजनल ग्रुप्स के, जिनके बीच में ये
ज्योग्राफिकली सीट्स जो हैं डिवाइडेड हैं।
ह्यूमन राइट्स काउंसिल के जो प्रेसिडेंट हैं वो फेडरिको विलेगास हैं, जो कि परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं अर्जेंटीना के UNITEDNATIONS में। अब देखते हैं कि इस काउंसिल की मीटिंग्स कितनी होती हैं। जनरली ये, अ, काउंसिल जो है वो, अ, साल में 3 सेशंस रखती है, बट अगर 1/3 ऑफ द मेंबर रिक्वेस्ट करें तो ये एक इमरजेंसी सेशन भी रख लेती है, जैसा कि अभी Russia के केस में हुआ है। दोस्तों इसी टॉपिक के साथ हम ये भी कवर कर लेते हैं कि आखिर बूचा क्या है और बूचा में हुआ क्या था। तो बूचा जो है एक नॉर्थ वेस्ट UKRAINE का एक टाउन है, जहाँ पे कि ऐसा कहा जाता है कि Russia ने बहुत ज़्यादा एट्रोसिटीज़ की हैं और सिविलियन पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा वहाँ पे वॉयलेंस में
किल हुई है।
बूचा किलिंग्स को कंडेम किया है और साथ ही साथ यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल से गुहार लगाई है कि इसकी इंडिपेंडेंट इंक्वायरी हो।
दोस्तों, साथ ही साथ हम आपको ये भी बता देते हैं कि जेनोसाइड या वॉर क्राइम्स क्या होते हैं। War crimes basically grave breaches होती हैं जिनेवा कन्वेंशंस को। ये वो अग्रीमेंट्स हैं जो वर्ल्ड वॉर टू के बाद साइन किए गए थे और ये international humanitarian laws during war time को बताते हैं। जैसे कि डेलिबरेटली टारगेटिंग सिविलियंस जो है वो एक वॉर क्राइम है। वहीं जो जेनोसाइड क्राइम्स होते हैं इनको डिफाइन किया गया है United Nations genocide convention of 1948। ये इंक्लूड करती है ऐसे एक्ट्स या ऐसे क्राइम्स जिनकी इंटेंशन होती है डिस्ट्रॉय करना नेशनल, एथिकल, रेशियल और रिलीजियस ग्रुप्स को। यहाँ पे ये भी ज़रूर जान लें कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट जो कि हेग में बेस्ड है, उसने Russia के खिलाफ पॉसिबल वॉर क्राइम्स की इन्वेस्टिगेशन ओपन कर दी है। हालांकि Russia इसमें शायद ही कॉपरेट करे क्योंकि Russia इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट को रिकॉग्नाइज ही नहीं करता है।
तो दोस्तों, ये थी हमारी कवरेज रिगार्डिंग बूचा किलिंग्स या फिर यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली से सस्पेंशन Russia का, और ये थी कवरेज हमारी रिगार्डिंग वॉर क्राइम्स और जेनोसाइड। अगर ये आपको पसंद आई हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ इंस्टाग्राम और टेलीग्राम से जुड़ें। Thank you.